Hello students, welcome in the online classes of MDN School Kalayat. As you know, we are on second lesson of Home Science of 11th class. आज हम Home Science का 11th class का सेकंड लेसन में ज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में पढ़ेंगे। आइए विस्तार से पढ़ें। हमारा क्वेश्चन है, ज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। ज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले तत्व। बच्चे ज्ञानात्मक योग्यताओं में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। कहने का अर्थ है जब बच्चे क्या है, योग्यताओं के अनुसार एक दूसरे से भिन्न होते हैं। कुछ बच्चे कुशाग्र बुद्धि होते हैं तो कुछ सीखने में दूसरों की अपेक्षा कुछ धीमे और जबकि बहुत से मध्यम वर्गीय होते हैं। कहने का अर्थ है कुछ बच्चे तेज होते हैं सीखने में और कुछ क्या है दूसरों से सीखने में क्या है धीमे होते हैं, कुछ मध्यम यानी मीडियम वर्गीय होते हैं। इन बौद्धिक विभिन्नताओं का क्या कारण है? क्या यह अनुवांशिक होती है या वातावरण के प्रभाव के अंतर्गत उत्पन्न हो जाती है? मनोवैज्ञानिक बहुत समय से इस विषय का अध्ययन करते रहे हैं तथा बहुत से अनुसंधानों से इस परिणाम पर पहुँचे हैं कि इस प्रकार की विभिन्नताएँ उत्पन्न होने से अनुवांशिकी तथा वातावरण दोनों की ही भूमिका होती है। तो अब हम पढ़ेंगे अनुवांशिकी। अनुवांशिकी शिशु के कंसेप्शन के समय पूर्वजों को जो पितृक अपने माता पिता से प्राप्त होते हैं, कहने का अर्थ है जो अपने माता पिता से प्राप्त होता है बच्चे को, उसे ज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले सबसे महत्वपूर्ण कारक बनते हैं। अनुवांशिकता के अनुसार बालक की मूल बुद्धि निर्धारित होती है। निसंदेह बुद्धिमान बालकों को ज्ञानात्मक विकास मंदबुद्धि मंद बुद्धि बालकों की अपेक्षा अधिक होता है। कहने का अर्थ है ज्ञानात्मक विकास क्या है, जो बालक तेज होते हैं उनको उनका ज्ञानात्मक विकास अधिक होता है और जिनकी बुद्धि तेज होती है और जिनकी मंद बुद्धि होती है उन बालकों का जो ज्ञानात्मक विकास कम होता है। किसकी बजाय तेज बुद्धि वालों की अपेक्षाएँ मंद बुद्धि बालकों का अधिक अच्छा नहीं होता विकास, क्योंकि कुशाग्र बुद्धि बालक की अक्षमताएँ व योग्यताएँ अधिक होती हैं। उसके क्या है वो तीव्र होते हैं और वह अपने वातावरण में पर्याप्त तथा उचित उद्दीपन जल्द ग्रहण कर पाता है।
कौन? तेज बुद्धि वाला। तथा उनकी अनुसार शीघ्र सीखता है, उचित तर्क कर सकता है, विचार कर सकता है और सही प्रत्यायीकरण कर पाता है। यद्यपि इसके लिए आवश्यक है कि उसके ज्ञानेंद्रियों स्वस्थ तथा सुविकसित हों। ज्ञानेंद्रियों का स्वास्थ्य भी बहुत हद तक तो जन्मदाता होता है, सॉरी जन्मजात होता है, लेकिन इसमें जन्म के पश्चात किन्हीं कारणों जैसे बीमारी या दुर्घटना आदि से विकार आ जाने की संभावना हो सकती है। वातावरण, इसमें कोई शक नहीं है, संदेह नहीं है, किसी भी आयु में बालक में के ज्ञानात्मक विकास का मुख्य आधार उसकी मूल बुद्धि होती है। कहने का अर्थ है भाई जब बालक के ज्ञानात्मक विकास का उसका जो आधार होता है उसकी क्या होती है, उसकी मूल बुद्धि होती है, लेकिन निश्चित रूप से बालक की मानसिक अक्षमताएँ तथा उनकी परिपक्वता उसके वातावरण से ही प्रभावित होती है। कहने का अर्थ है जो बालक की जो मानसिक अक्षमताएँ हैं और उसकी परिपक्वता यानी मैच्योर होना किस पर, वातावरण से ही निर्भर होती है, यानी वातावरण से ही प्रभावित होती हैं। वातावरण का प्रभाव किस हद तक पड़ सकता है या फिर से निहित अक्षमताओं पर ही निर्भर करता है। वातावरण में मुख्य रूप से दो तत्व बौद्धिक विकास को प्रभावित करते हैं। कौन कौन से हैं वो तत्व? दो तत्व, बच्चे का उचित पोषण और बच्चे को वातावरण से प्राप्त होने वाले उद्दीपन। अब हम उचित पोषण के विषय में पढ़ेंगे। शैशवावस्था तथा बाल्यकाल में शिशु के मस्तिष्क की वृद्धि बहुत तीव्र से होती है। कहने का अर्थ है भी शैशवावस्था या बाल्यकाल में के शिशु की जो मस्तिष्क की वृद्धि है क्या है, बहुत तेज गति से होती है, इसलिए इस समय पर उचित पोषण का बहुत महत्व है। कहने का अर्थ है भी जब ये शिशु अवस्था में क्या है, जब बालक की मस्तिष्क में वृद्धि जब तेज गति से होती है तो उस टाइम पर क्या है, उचित पोषण का, बच्चे को उचित पोषण बहुत महत्व है, यानी उचित पोषण देना बहुत ज़रूरी है। यदि शिशु को मस्तिष्क के कोशिका गुणन के लिए आवश्यक पौष्टिक तत्व न मिल रहे हों तो उसके मस्तिष्क का विकास उचित नहीं होता। कहने का अर्थ है जब मस्तिष्क के जो गुणन हैं उनकी आवश्यकता के लिए उसको क्या है, उचित पौष्टिक तत्व न मिलते तो न मिल रहे हों तो क्या है, मस्तिष्क का विकास उचित अच्छे से नहीं होता, जिससे कि उसके सीखने की प्रक्रिया धीमी पड़ जाती है। और यदि कुपोषण अधिक गंभीर हो तो मस्तिष्क की वृद्धि हमेशा के लिए क्या है, रुक जाती है, जिससे कि बच्चे को यदि आनुवंशिकता में कुशाग्र बुद्धि प्राप्त हुई है यानी तेज, तो उसका उचित विकास नहीं होता, तो ज्ञानात्मक विकास प्रभावित होता है। वातावरण से प्राप्त होने वाले उचित उद्दीपन। नवजात यानी छोटा बच्चा जैसे जैसे बड़ा हो जाता है तो वह सजग होता है, वो अपने आसपास के वातावरण से विभिन्न प्रकार के उद्दीपन प्राप्त करता है। इन्हीं उद्दीपनों को ग्रहण कर बालक विभिन्न प्रतीकों तथा प्रत्ययों का निर्माण करता है। कहने का अर्थ है जब छो जब नवजात शिशु धीरे धीरे जब बड़ा होता है तो वह क्या है, सजग हो जाता है और जो उसके वातावरण के आसपास के वातावरण के से उजागर हो जाता है और नए नए उद्दीपन बालक ग्रहण करने लग जाता है, जिससे कि उसमें सोचने की प्रक्रिया उत्तेजित हो जाती है और बौद्धिक क्षमताओं का विकास होता है। इस आयु में यदि बालक को विभिन्न तथा उचित उद्दीपन ग्रहण करने के संसाधन उपलब्ध हों तो उसके परिजन उसे इन उद्दीपनों के सही अर्थ समझाने में सक्षम हो तो उसे सही निर्देशन व प्रोत्साहन मिलता रहे तो वह निसंदेह उसका ज्ञानात्मक विकास तीव्र गति से होगा। तो कहने का अर्थ है, जब बच्चा अच्छे तरह से समझने में सक्षम हो जाए तो उसको अच्छा निर्देशन मिले, प्रोत्साहन मिले और उसको क्या है, बढ़ावा मिले और उसके क्या है, उसके जो परिजन है उसको समझाने में सक्षम हो तो क्या है, उसे अच्छे प्रकार से निर्देशन और प्रोत्साहन मिलता रहे तो बिना शक, बिना निसंदेह क्या है, बालक का ज्ञानात्मक विकास तीव्र गति से होगा और उचित दिशा में तीव्र गति से ज्ञानात्मक विकास होता रहेगा। बच्चे को सीखने के किस प्रकार के अवसर प्राप्त होते हैं, कितने खिलौने, कितनी तस्वीरों वाली किताबें, कितना प्रशिक्षण तथा सृजनात्मक क्रियाओं के लिए कितना सामान उसे मिल पाता है। कहने का अर्थ है जब बच्चा क्या भाई सीखने के लिए, किसी कार्य को सीखने के लिए उसे कितने अवसर प्राप्त होते हैं, भाई कितने उसे खिलौने मिलते हैं या उसे कितनी किताबें या क्या उसको कितना सीखने को प्रशिक्षण यानी कितना सीखने को मिलता है, ये सभी क्या है, सृजनात्मक क्रियाओं के लिए कितना सामान सामान उसे मिल पाता है। यह परिवार की जो आर्थिक स्थिति है तथा उसके रहने के स्थान से प्रभावित होता है। भाई क्या जो परिवार की आर्थिक स्थिति है या वह जिस स्थान पर वह रहता है वो उस स्थान पर उसे सारा सामान उपलब्ध होता है, ये भी क्या है, उस स्थान से प्रभावित होता है। इसके अतिरिक्त शिशु के अभिभावक कितने पढ़े लिखे हैं, किस व्यवसाय में हैं तथा उनका स्वयं का ज्ञानात्मक स्तर क्या है। कहने का अर्थ है जो बच्चे के माता पिता हैं वो कितने पढ़े लिखे हैं, भी वो क्या व्यवसाय करते हैं और उनका जो स्वयं का जो ज्ञानात्मक है, जो उनके अंदर ज्ञान है वो स्तर क्या है, यह भी उसके बौद्धिक विकास को प्रभावित करता है, क्योंकि इसी पर निर्भर होता है बच्चा और उसे किस प्रकार का निर्देशन प्राप्त होगा, यानी जो किस प्रकार का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। सजग माता पिता उसे प्रेमपूर्ण वातावरण में रखेंगे। जो सजग माता पिता हैं, वो क्या है, बच्चे को अच्छे वातावरण में रखेंगे और सीखने व जिज्ञासा शांत करने के नित्य नए नए तथा उचित संसाधन का अवसर प्राप्त दान करेंगे। कहने का अर्थ है, जो सजग माता पिता हैं, वो अच्छे वातावरण में रखेंगे और बच्चे को सीखने के लिए जो उसके सीखने की जिज्ञासा है, उसको शांत करने के लिए नित्य मतलब डेली नए नए उचित संसाधन व अवसर बच्चे को प्रदान करेंगे तथा समय रहते भाषा की त्रुटियों को, जो भाषा बोलने में उसके अंदर जो भाषा के अंदर जो त्रुटियाँ आती हैं, उसको दूर करने का प्रयास करेंगे। उसकी भाषा को बिना त्रुटिपूर्ण क्या है क्या है उस भाषा को सुधारेंगे और उसके अंदर जो त्रुटि आती हैं उन गलतियों को दूर करने का प्रयास करेंगे। स्वा, स्वाभाविक है ऐसे परिवार के बच्चों का ज्ञानात्मक विकास अपनी निहित जो बच्चे के अंदर बौद्धिक क्षमताओं के दायरे में रहकर अधिक पूर्ण रूप से होगा। आज हमारे क्या सेकंड लेसन के दीर्घ उत्तरात्मक क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और जो मैंने ये क्वेश्चन पढ़ाया है आपको, ये आप अच्छे से लर्न करेंगे। Thank you students, have a nice day. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।